इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गुड़ पड़ाकी की रेसिपी, जो कि बिहार की फेमस रेसिपी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में तो बहुत ही मज़ेदार। इसे आप Holi के टाइम में बनाइए, लोग आएंगे आपके घर पे मेहमान तो मांग मांग कर खाएंगे भी और साथ में पैक करा कर भी ले जाएंगे। नमस्कार दर्शकों, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक, चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। गुड़ पड़ाकी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर डो की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए हम एक बर्तन में आधा केजी मैदा ऐड करेंगे। ये बहुत ही खाने में लाजवाब लगता है। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे तीन चम्मच देसी घी। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मैं आपको सजेशन करूँगी कि आप घी का ही यूज कीजिए। तो इसे हम मिक्स करेंगे और इसमें हम घी इतना ऐड करेंगे कि जब हम इसकी मुठरी बनाएं तो ये एक दूसरे में समट जाए। तो देखिए ये मुट्ठी बन चुका है। तो यहाँ पर ये घी बराबर क्वांटिटी में है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक टाइट डो तैयार कर लेंगे और इसका ऐसा डो तैयार करेंगे कि हमें सूखा आटा लेने की ज़रूरत ना हो जब हम इसे बेले। तो गुजिया भी इसे कहा जाता है, इसे बिहार में पड़ाकी कहते हैं। और आप हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि आपके शहर में इसे क्या कहा जाता है। तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिएगा मेरे कमेंट बॉक्स में। और यहाँ पर पानी आप थोड़ा-थोड़ा कर कर ही ऐड करिएगा, नहीं तो ये डो ढीला हो जाएगा तो फिर ये अच्छा से बेल आएगा नहीं और फिर अच्छी गुजिया तैयार होगी नहीं। तो अब ये डो तैयार हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा घी लगाकर इसे आधा घंटे का रेस्ट देंगे। तो घी को हम चारों तरफ से मिक्स कर लेते हैं और इसे आधा घंटा का रेस्ट दे देंगे। घी लगाने से ये होगा कि आपकी जो डो है वो सूखेगी नहीं। तो अब हम यहाँ पर एक और कढ़ाई लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे सूजी और इसे हम मीडियम से लो फ्लेम पर धीरे-धीरे खुशबू आने तक या फिर कलर चेंज होने तक कुक करेंगे। और इसे हम चलाते रहेंगे धीरे-धीरे। सूजी का धमक बहुत अच्छा लगता है जब ये रोस्ट होता है तो। तो देखिए ये धीरे-धीरे अपना कलर चेंज कर रहा है। और यहाँ पे भी आप लो को फ्लेम रखिएगा, क्योंकि इससे सूजी नहीं तो बहुत जल्दी ही कुक हो जाएगी और सूजी को कुक होने में टाइम भी नहीं लगता, तो इसीलिए आप इसे लो ही रखिएगा।
और मैं एक छोटे से शहर से बिलोंग करती हूँ, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं और अच्छी अच्छी इंग्रेडिएंट्स वाली और अच्छी अच्छी सेहत वाली रेसिपी आप लोगों के लिए प्रेजेंट कर सकूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो। और ये रेसिपी ऐसी है जिसे बीमार आदमी भी खा सकता है, क्योंकि इसमें हमने गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अब यहाँ पर सूजी रोस्ट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक चम्मच घी। घी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, इससे हड्डियाँ मजबूत होती हैं, स्किन पे ग्लो आता है। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे आप कढ़ाई में मत रखिएगा, नहीं तो ये जल जाएगा। तो ये अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसे ठंडा होने देंगे। तो चलिए इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब हम इसी पैन में रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और फ्राई करने के लिए। तो इसे हम मीडियम से लो फ्लेम पर गर्म होने देंगे तेल को। और मैं आपको इतना सू में ही तेल में आधा केजी मैदा का गुजिया बनाकर दिखाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए सूजी भी अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी डेढ़ सौ ग्राम इलायची स्वाद वाला गुड़। इसमें इलायची डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं होगी। अगर आपके पास ऐसी गुड़ नहीं है तो आप इसमें इलायची भी ऐड कर सकते हैं, एक से दो। और मैं आपको यहाँ पर दो तरह की पराकी बनाना बताऊंगी, तो आप मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा एंड तक, बहुत मज़ा आने वाला है। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी कटा हुआ नारियल और इसे हम करते हैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद हम इसे रख देंगे साइड में। तो आधा घंटा हो चुका है। अब हम डो को भी देख लेंगे। तो आफ्टर हाफ आवर्स, तो यहाँ पर देखिए डो भी बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसका बड़ा बड़ा पेड़ा तैयार कर लेंगे, क्योंकि मैं एक साथ बहुत सारे पराकी बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए यहाँ पर बहुत बड़े बड़े साइज़ का हम पेड़ा लेंगे।
तो इसे हम पांच डिवाइड में बांट दिए हैं और मैं यहाँ पर एक थाली का इस्तेमाल करूँगी इसे बेलने के लिए, क्योंकि मेरे घर में इतना बड़ा बेलना और चकला नहीं है। तो इसे हम बेल लेती हूँ। आप कोई भी साइज़ में बेल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि ये राउंड ही बेल आए। तो अब हम इसे बेल चुके हैं रोटी के साइज़ में और रोटी के जैसा ही हमें इसे पतला भी बेलना है। अब हम एक कटोरी का इस्तेमाल करेंगे जो कि जुगाड़ है। अगर आपके पास कटर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बहुत ही जुगाड़ू तरीके से बता रही हूँ। तो कटोरी से हम इसे गोल स्लाइस में कट कर लेंगे या फिर गिलास का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इस पर चारों तरफ से पानी लगाएंगे। तो यहाँ पर हम एक चम्मच सूजी का भरवा लिए और इसे चारों तरफ से हम कटोरी में पानी लगा लेंगे। पानी लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये सारा gujiya बाहर आ जाएगा। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद इसे टाइट से दबा लेंगे। और इसे आप तुरंत डीप फ्राई मत करिएगा, नहीं तो ये बाहर निकल जाएगा। इसे थोड़ा देर के लिए रेस्ट दीजिएगा। इस टाइम भी दस पाँच मिनट बहुत है। इससे ये थोड़ा सख्त हो जाएगा तो ये बाहर नहीं निकलेगा। और इसे पूरा दबा दबा कर ही पैक करिएगा। अब हम इसे कोई शेप दे देंगे कि देखने में सुंदर लगे। तो इसे हम जिगजैग वाला शेप दे रहे हैं। अगर आपको ये बनाना नहीं आएगा तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी, तो इसके लिए आप वीडियो को देखिए। तो इसे भी हम फोल्ड कर देंगे और इसे भी दबा लेंगे। फिर हम यहाँ पर एक फोक की हेल्प से इसका हम निशान दे देंगे। तो लीजिए, एक ये भी डिज़ाइन तैयार हो गया। ये तो सभी कोई बना सकता है जिसे नहीं भी आता। इस डिज़ाइन से आप मोमोज भी बना सकते हैं, वो भी यम्मी लगेगा और देखने में सुंदर। दोनों तरफ से हम फोक की हेल्प से एक डिज़ाइन दे देंगे। तो लीजिए, ये भी तैयार है। अब हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं पड़ाकी बनाने का। तो मैं यहाँ पर उसी तरह से रोटी की तरह बेल ली हूँ और इसे साइड में एक्स्ट्रा जो है उसे हम चाकू की हेल्प से कट कर लेंगे और इसे एक चकोर सा शेप देंगे। Holi के दिन जब आपके यहाँ मेहमान आएंगे तो वो तारीफ़ किए हुए बिना नहीं रह पाएंगे। आप इस तरह की gujiya उन्हें बनाकर खिलाइए या फिर पड़ाकी, जो भी कह दीजिए इसे। हमारे घर में तो इसे पड़ाकी ही कहा जाता है।
अब हम चारों में तरफ से इसमें पानी लगा देंगे। पानी का इस्तेमाल कुछ ज़्यादा कीजिएगा। फिर हम पट्टी के बीच से छोटा-छोटा ट्रायंगल जैसा शेप दे देंगे, लंबा-लंबा चकोर में। सेम इसी तरह का प्रोसेस करना है। अब हम इसमें फिलअप भरेंगे और इसे मोड़ लेंगे। इसीलिए हमने कहा कि पानी आपको पूरी तरह से लगाना है। और इसे दबा के चारों तरफ से दबा देंगे। फिर हम एक पट्टी उठाएंगे एक तरफ, दूसरा पट्टी दूसरा तरफ। सेम इसी तरह का प्रोसेस करना है। और जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे हम मोड़ लेंगे और इसे फिर से दबा लेंगे एक बार, ताकि फिलअप बाहर ना आए। इसी तरह से हम दूसरा भी तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए, पराकी का शेप तैयार है। अब हम इसे डीप फ्राई करते हैं। तो एक उठाएंगे और इसे गर्म तेल में ऐड कर देंगे। इसी तरह से हम बाकी को भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे कुछ देर के लिए कुछ नहीं करेंगे। और फिर हम इसे किसी चिमटे की हेल्प से, किसी कलछी की हेल्प से उलट-पुलट करेंगे और फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम रखेंगे। चूँकि मैंने यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल किया है तो ये धीरे-धीरे गुड़ मेल्ट होगा और इसका कलर भी चेंज होते चला जाएगा। तो देखिए धीरे-धीरे ये गुड़ इसका मेल्ट हो रहा है और इसका कलर भी चेंज हो रहा है। जब तक ये गोल्डन ब्राउन होता है तब तक हम इसे कुक करेंगे। तो यहाँ पर ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है और गुड़ भी मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो हम इसे निकालने के लिए एक छनौटा का इस्तेमाल करेंगे। इससे तेल जल्दी ही निकल जाएगा बाहर एक्स्ट्रा और यहाँ पर टिश्यू पेपर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी तरह से हम बाकी को भी छान लेंगे। है ना कम में ज़्यादा? देखिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। आप ज़रूर ट्राई करना और हमें कमेंट कर कर बताना कि कब बना रहे हैं। अब सारी पराकी तैयार हो चुकी है। अब हम इसे प्रेजेंट करते हैं।
पूरा गुड़ मेल्ट हो चुका है, लग रहा है जैसे चॉकलेट जैसा। है ना, कम में ज़्यादा बनने वाली रेसिपी और हेल्दी भी, तो ज़रूर बनाइएगा आप इसे। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये हेल्दी भी है और खाने में मज़ेदार भी है। और सबसे ख़ास इम्पोर्टेंट बात, मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का कंटेंट लाती हूँ हमेशा अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।